नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुरेश परिहार आप सभी का स्वागत करता हूं CBT therapy 2023 के इस एपिसोड सात के अंदर। दोस्तों, आज का एपिसोड है विचारों का मन की खुशी पर प्रभाव। कि दोस्तों, आप सभी चाहते हो कि आपका जो मन है वो बहुत अच्छा रहे, वो बहुत ही खुश रहे। तो हम अपने मन को कैसे खुश रख सकते हैं हमारे विचारों की वजह से। तो आइए आज इस पूरे सेशन में आप इसको अंत तक देखो और पूरी जो व्यवस्थाएं हैं उसको समझो कि किस प्रकार से हमारा जो मन है वो हमारे विचारों के साथ में जुड़ा हुआ है और कैसे एक ही परिस्थिति के अंदर दो इंसान पैदा होते हैं, दो इंसान बड़े होते हैं और वो अपने अपने क्षेत्र के अंदर काम करते हैं। एक ही परिस्थिति, एक ही घटनाएं और उसके अंदर वो दो इंसान जैसे जैसे वो बड़े होते हैं वैसे एक तो बहुत खुश रहता है, बहुत मज़े में रहता है, आनंद के साथ रहता है, और जो दूसरा इंसान है वो बड़ी ही चिंता में रहता है और वो हमेशा टेंशन में रहता है, छोटी-छोटी परेशानियों से वो घबरा जाता है। तो दोस्तों, कैसे ये हो पाता है, आप, आप इस बात को भी समझोगे और इससे हमें ये सीख मिलेगी कि हम अपने मन को कैसे हमेशा खुश रखें और इसके लिए हमारे जो विचार हैं वो कैसे इसके अंदर कारगर होते हैं, कैसे इसमें काम करते हैं। दोस्तों आइए आगे बढ़ें। दोस्तों, जैसे मैंने आपको बताया कि आप अपनी लाइफ के अंदर क्या बनना चाहते हैं, आप एक अच्छे इंसान के तौर पर, खुशनुमा इंसान के तौर पर बनना चाहते हैं या फिर एक चिंता करने वाले बनना चाहते हैं। दोस्तों, देखा जाए तो दरअसल बात यही है कि जो वक्त आपने बहुत अच्छी से, खुशी से, आनंद के साथ में बिता लिया और मज़े के अंदर ज़िंदगी जी ली, वही ज़िंदगी है। इसके अलावा तो कष्ट है। तो आपके कष्ट कम से कम हो और आपके आनंद, आपके सुख ज़्यादा से ज़्यादा हो। इन्हीं प्रयासों के तहत ये पूरे एपिसोड आपके पास में आ रहे हैं और उम्मीद करता हूँ कि CBT therapy के जो पूरे एपिसोड है वो आप 2023 का जो वर्जन के जो एपिसोड है वो आप पूरे देखें। जो अभी ओपन है, कुछ टाइम बाद में इनको हम क्लोज करेंगे। और अगर आपको CBT therapy का पूरा कोर्स चाहिए तो वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है और उसका लिंक इसी वीडियो के साथ में है। दोस्तों दोस्तों खुश रहने वाला या फिर जो आनंद के साथ में रहने, रहने वाला जो व्यक्ति है, ऐसा व्यक्ति जो हर एक परिस्थिति को बड़ी ही पॉजिटिव लेता है और हर एक परिस्थिति के साथ में बड़ा ही तालमेल बिता बिताकर वो आगे बढ़ता है, वो इंसान कैसा इंसान होता है हम इसको समझते हैं। और हम एक मन की जो विचारों के साथ में जो तालमेल है, विचारों के साथ मन का क्या कनेक्शन है, उसको समझने के लिए मैं आपको यहाँ पर एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा।
और ये एग्जाम्पल है दोस्तों हॉट एयर बैलून का, कि आपने बहुत सी जगह घूमने फिरने वाली जगह पर अक्सर आपने ऐसे देखा होगा कि बैलून होता है एक बहुत बड़ा और वो आसमान के अंदर उड़ता फिर रहा होता है। और आप जब इसको बहुत ही गौर से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ऊपर की साइड में बैलून है और नीचे के साइड में उसके एक ऐसा यंत्र लगाया जाता है जो कि आग पैदा करता है। उस आग की गर्मी से जो हवा है वो गर्म होती है और वो जो गर्म हवा है वो उस बैलून को ऊपर की ओर उड़ाती है दोस्तों। तो एक ऐसा चीज़ें आपने हो सकता है कि आपकी लाइफ के अंदर आपने ऐसी चीज़ें देखी हो। अगर आपने देखी है तो आप अपने माइंड को उस चीज़ों से बहुत ही अच्छे से समझ सकते हो। आइए मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से। जैसे कि वो एक ऊपर गुब्बारा था और इसके नीचे आग पैदा कर, कर रहे थे और जो गर्म हवा है उस गुब्बारे को ऊपर लेके जा रही थी। वैसे ही आप इस, इसे मान सकते हो कि वो गुब्बारा जो है वो आ, एक प्रकार से आपका मन है। आपका मन ऊपर कब जाएगा, ऊपर का मतलब खुश कब होगा, अच्छा कब रहेगा, ये हम अब समझते हैं। और कब वो डाउन चला जाएगा, जब वो जो गैस है जो ठंडी जो अगर उसमें से गर्म हवाएँ जो निकलती है वो तो उसको ऊपर लेके जाती है, और अगर हवा ठंडी हो गई है, आग अगर कमज़ोर हो गई है, आग अगर, अगर नहीं जल रही है तो वो गुब्बारा नीचे आ जाएगा, यानी कि दुख की स्थिति में आ जाएगा। तो मैं इस गुब्बारे को आपके मन की खुशी और उदासी के साथ में जोड़ रहा हूँ। दोस्तों उस गुब्बारे को ऊपर उठाने में यानी कि मन को हमारे अच्छा रखने में किन किन चीज़ों का योगदान है, इसको अगर आप समझें तो इसके अंदर उस जैसे वो जो गर्म हवा थी उसका योगदान था, वैसे ही आपके विचारों का योगदान है। और उस विचारों के साथ में एक बड़ी चीज़ें बनती है। वो क्या बड़ी चीज़ें हैं कि आपका उत्साह, आपके मन को कौन खुश रख सकता है, वो है आपका उत्साह। आप अपनी ज़िंदगी को जितना उत्साह के साथ साथ जीते हैं, जितना जोश के साथ अपने जो जीवन है उसको आप आगे बढ़ाते हैं, आप जितनी आशाओं के साथ, जितनी उम्मीदों के साथ अपने जीवन को जीते हैं और जितने आनंद के साथ, जितने मज़े के साथ अगर आप अपनी लाइफ को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों, उतना ही आपका मन जो है वो आगे बढ़ेगा। दोस्तों आपके लाइफ के अंदर सम्मान की, आत्मसम्मान की, पुरस्कार की, रिवार्ड की और कुछ हासिल होगा, उम्मीदों की भी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। ये सब चीज़ें होनी चाहिए, लेकिन इसके अंदर ये है कि उस उम्मीदों से ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि आज से आप क्या उम्मीदें रख रहे हो, अभी से आप क्या उम्मीदें रख रहे हो। उम्मीद जो है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन प्रेजेंट टाइम, आज का जो वक्त है उसके अंदर आपके अंदर जो आशाएँ, उम्मीदें, जोश जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उत्साह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों आप अपने माइंड के अंदर ये विचार भी बहुत अच्छे से रखें कि कुछ बेहतर होने वाला है, कुछ बेहतर कर रहे हैं, आज हल्का सा बेहतर करेंगे। और आप ये मानकर थोड़े दंग भी रह सकते हैं कि अगर आप रोजाना का एक परसेंट भी बेहतर करो, एक परसेंट भी रोजाना का बेहतर करो, तो आप एक साल के अंदर ही लगभग थर्टी सेवन परसेंट, लगभग थर्टी सेवन टाइम्स आप अपने आप को बेहतर कर लोगे। तो बेहतरी का छोटे से छोटा जो मानक है, आप उसको भी अगर अपनाते हो, उसको किस प्रकार से अपनाना है, आइए हम उसकी चर्चा करें। दोस्तों, हम अभी माइंड के लेवल पर चल रहे हैं, माइंड का जो कनेक्शन विचारों के साथ में वो देख रहे हैं। और मैंने आपको जितने भी ये बातें बताई, उत्साह की, जोश की, उम्मीद की, बेहतरी की, सम्मान की और पुरस्कार की, आपको कुछ हासिल होने वाला है उसकी भी, और आपको कुछ बेहतर हर रोज करना है उसकी भी। तो ये सब चीज़ें जो है वो विचारों से जुड़ी हुई है। और विचारें, और जो विचार है दोस्तों, वो एक बहुत बड़ी शक्ति है। और ये जो सारी जो चीज़ें हैं ये बहुत बड़ी शक्ति है और ये यूँ मानो कि आपके जीवन का एक बहुत बड़ा स्रोत है, आपके जीवन के एक एनर्जी है। जैसे वो गुब्बारा एक एनर्जी की वजह से ऊपर जा रहा था, वैसे ही मैंने आपको एक बड़े विचार बताए हैं कि ये सारे विचार अगर आपके जीवन के अंदर होंगे, पॉजिटिव विचार अगर आपके जीवन के अंदर होंगे, तो ये आपको ऊर्जा देंगे, ये आपको शक्ति देंगे। और दोस्तों, ये बड़े विचार कैसे बनते हैं, इन बड़े विचारों का बनने का तरीका क्या रहता है, तो आप इन बड़े विचारों को जब आप बहुत ही गौर से इनको खोल कर देखेंगे तो ये सब विचार छोटे-छोटे विचारों से बनता है। आप अभी किस प्रकार से सोच रहे हैं उस बात का बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा आगामी वक्त में। आज आप अगर एक पॉजिटिव, पॉजिटिव तरीके से सोचने लग गए हैं हर एक परिस्थिति के बारे में, तो हो सकता है कि आप अंदर से वो पॉजिटिव, उतना पॉजिटिव आप नहीं मान रहे हो, लेकिन आपके अंदर उस पॉजिटिव विचार आने के जो रास्ते हैं, जिनको मैं पैटर्न कहता हूं, जिनको मेडिकल साइंस के अंदर पॉजिटिव पैटर्न कहा जाता है, माइंड के अंदर कुछ पैटर्न बनते हैं, वो पॉजिटिव पैटर्न, सकारात्मक आदतें, अच्छे विचार लाने की भी एक आदत होती है और ये सकारात्मक आदतें धीरे-धीरे बनती जाएगी। और जो बड़े विचार हैं वो आपके छोटे विचारों से मिलकर ही बने होते हैं दोस्तों। तो इस वजह से आप अगर छोटे-छोटे विचार पॉजिटिव लेकर आएं, छोटे-छोटे काम पॉजिटिव करें, छोटी-छोटी आदतों को अपने को पॉजिटिव दिशा में लेके आएं, ये छोटे-छोटे बेहतरी के काम करें, तो आपकी ये छोटे-छोटे पॉजिटिव विचार मिलकर बड़े-बड़े पॉजिटिव विचार बना देंगे और बड़े-बड़े पॉजिटिव विचार मिलकर आपके माइंड को ऊपर रखने का, आपके गुब्बारे को हमेशा आसमान की बुलंदियों को छू जाने का एक जो जोश है, एक ऊर्जा है, वो आपको जरूर दे देंगे। दोस्तों, आपको मैं कुछ बातें और बताना चाहूँगा कि मैंने आपको बताया छोटे-छोटे विचार मिलकर काम करते हैं। ये छोटे विचार एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। एक अच्छा विचार आएगा उसके साथ में दूसरा अच्छा विचार आना ही आना है दोस्तों, ये बात भी उसके साथ में जुड़ी हुई है। तो एक सकारात्मक सोच जो है वो दूसरी सकारात्मक सोच को बढ़ाती है और ये बात आपके सबसे ज़्यादा काम में आएगी, क्योंकि उसका उल्टा भी पॉसिबल है कि आप जैसे ही नेगेटिव सोचने लग जाते हो तो उसी के साथ में दूसरा नेगेटिव विचार आता है और पूरा जो माइंड है आपका नेगेटिविटी में आ जाता है। लेकिन हम नेगेटिविटी के बारे में नहीं चर्चा करेंगे, हम पॉजिटिविटी के बारे में चर्चा करेंगे। अगर हम किसी एक मकान को पॉजिटिव चीज़ों से भर दें तो अब नेगेटिव चीज़ों के लिए जगह नहीं रहेगी। वैसे ही आपके माइंड को आप पॉजिटिव चीज़ों से भरें और मैं चाहता हूं कि आप अपने विचारों के ऊर्जा के दम पर अपने मन की, अपने मन को नई ऊंचाइयों पर लेके जाएं, अपने मन के गुब्बारे को हमेशा आसमान की बुलंदियों को छू जाने का एक अवसर प्रदान करें। इन्हीं उम्मीदों के साथ, इन्हीं आशाओं के साथ कि आप सभी ने इन विचारों और मन का कनेक्शन बहुत अच्छे से समझा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप कुछ कहना चाहते हैं तो वो हमें आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको आप लाइक कीजिए, आप इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज या ट्विटर, इंस्टाग्राम, हर जगह हम अवेलेबल हैं, उन सबको आप फॉलो करें, हमसे आप जुड़ें। कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो आप ज़रूर पहुँचें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।